Hello everyone, welcome to study journey with you. Friends, आज मैं आपकी एक बहुत ही मोस्ट डिमांडिंग वीडियो लेकर के आई हूँ। आप सब लोग पूछ रहे थे कि KVS के फॉर्म निकल चुके हैं, ये सूचना तो आपने दे दी थी, लेकिन आप कैसे तैयारी कर रही हैं और हमें किस तरह से तैयारी करनी चाहिए, क्या सिलेबस होगा क्या नहीं होगा। लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं क्योंकि अब की बार KVS का एग्ज़ाम पैटर्न थोड़ा सा चेंज हुआ है। फ्रेंड्स, वो चेंज किसी इंडिविजुअल के लिए नहीं है, सभी के लिए है। सबसे पहले तो ये समझो, और इतना कुछ ज़्यादा चेंज भी नहीं है, पहले वाले से थोड़ा सा ही चेंज है, ठीक है। अगर हम चीज़ों को सही ढंग से समझेंगे, सिलेबस को अच्छे से देखेंगे तो हमारी प्रिपरेशन ज़रूर अच्छी होगी। फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको जो सिलेबस है वो डिटेल में हिंदी में बताऊंगी कि आपको पढ़ना क्या है। बहुत से लोगों ने पीडीएफ तो डाउनलोड कर ली है, लेकिन वो समझ ही नहीं पा रहे हैं क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है। फ्रेंड्स, पढ़ने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि हमें एग्जाम में छोड़ना क्या है, और वही चीज़ हमारा सिलेक्शन करवाती है। तो आज की ये वीडियो देखने के बाद हो सकता है ये वीडियो थोड़ी लंबी बन जाए, क्योंकि फ्रेंड्स इसके अंदर मैंने जितने भी आप लोगों के डाउट हैं, क्योंकि वो डाउट पहले मुझे भी आ रहे थे, ठीक है, तो मैंने अपने उन डाउट्स पे अच्छे से वन वीक तक काम किया है और then उसके बाद मैंने सिलेबस को अच्छे से एनालिसिस किया है और बिल्कुल आपको इस तरह से बताऊंगी कि आपकी एक सीट पक्की हो जाए, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखना, हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबी बन जाए, ठीक है। तो चलिए मुद्दे की बात पर आते हैं। मैं आज के इस वीडियो में जो मेनली बात करने वाली हूँ वे KVS PRT के बारे में बात करने वाली हूँ, क्योंकि PRT के ही सबसे ज़्यादा डाउट आ रहे थे। थोड़ा बहुत TGT के बारे में भी बताऊंगी और आपको बताऊंगी भी कि आपको TGT के लिए क्या करना है, ओके। तो चलिए, सबसे पहले तो आप लोगों ने सिलेबस देख ही लिया होगा। जो आपके पास जनरल इंग्लिश है वो जनरल इंग्लिश आपके पास टेन मार्क्स की है, जनरल हिंदी भी टेन मार्क्स की है, देन जनरल अवेयरनेस है टेन मार्क्स का, then reasoning, then computer, pedagogy और सब्जेक्ट कंसर्न। इस तरह से आपका जो सब्जेक्ट है वो इन इन पार्ट्स में डिवाइड है। आप लोग ये मत सोचना कि मैं आपको सीधा ब्रीफ में बता रही हूँ, नहीं फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखना, आपको फुल डिटेल में बताया जाएगा। जनरल इंग्लिश दस नंबर की हो गई, हिंदी दस नंबर की हो गई, तो हिंदी और इंग्लिश यहाँ से कितने नंबर की हो गई, बीस नंबर की हो गई, ठीक है। साथ में जो सब्जेक्ट कंसर्न है उसके अंदर हमारा क्या क्या आने वाला है, Hindi, English, maths and EVS. Friends, ऐसा दिया हुआ तो नहीं है कि सभी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के आएंगे, लेकिन ऐसी उम्मीद की जा रही है कि हर एक पोर्शन ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का आने वाला है। तो चलिए इनको भी थोड़ा डिटेल में देखेंगे कि आपको क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है। तो इस तरह से आपका जो टोटल पेपर है वो 180 मार्क्स का आपका एग्जाम होने वाला है। आपको 180 मिनट मिलने वाले हैं और जो आपका एग्जाम मोड होगा वो सीबीटी मोड होने वाला है। ऐसा फर्स्ट टाइम हो रहा है कि KVS का एग्जाम ऑनलाइन होने जा रहा है। तो आप लोगों को पहले सिलेबस कंप्लीट करना है, देन उसके बाद आपको ऑनलाइन की प्रैक्टिस करनी है। अभी से बिल्कुल ऐसे मत डरना कि जो एग्जाम है वो ऑनलाइन होगा तो अभी से अपने आप में डरने लगो, बल्कि ऑनलाइन जो एग्जाम होता है उसमें तो आधी टेंशन कम हो जाती है, गोले वगैरह भरने की कि गोला कहीं गलत हो गया सही हो गया, ठीक है। तो बिल्कुल बहुत ईजी पड़ेगा आप लोग आप लोग जब एग्जाम करोगे तो, ठीक है।
Then no negative marking, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अब हम चलते हैं आगे, देखिए अब मैं आपको जो मैंने जनरल हिंदी बताई है कितने नंबर की है, जनरल हिंदी आपके 10 नंबर की है, ठीक है। वैसे हमारी हिंदी आप लोग देखोगे तो 30 मार्क्स के आने वाली है। जनरल हिंदी में 10 नंबर की, प्लस में जो सब्जेक्ट कंसर्न है उसके अंदर भी हमारी 20 नंबर की हिंदी आने, आने वाली है। इंग्लिश है, इसी तरह से इंग्लिश जो है वो भी आपकी जनरल इंग्लिश 10 नंबर की है और जनरल जो हिंदी इंग्लिश है वो आपकी 20 नंबर की है। तो इस तरह से 30-30 नंबर की आपके पास क्या हो गई, लैंग्वेज हो गई। अब फ्रेंड्स आगे देखिए, जो सामान्य हिंदी है आपकी जनरल हिंदी है, उसमें सिलेबस में कुछ डिटेल में नहीं दिया गया है, सिर्फ ऐसा बताया गया है पठन कौशल, शब्द सामर्थ्य, व्याकरण एवं प्रयोग, ठीक है। तो इस तरह से दे रखा है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें कंप्लीट हिंदी पढ़नी है, क्योंकि जो सब्जेक्ट कंसर्न है उसके अंदर भी सारे टॉपिक खोल करके दिए हुए हैं, तो हमें हिंदी वैसे भी पढ़नी है। तो आप हिंदी को इस तरह से तैयार कर लो ना कि आपके जो थर्टी मार्क्स हैं वो कहीं नहीं जाएं। हिंदी इतना बड़ा सब्जेक्ट भी नहीं है, आप अगर 10-15 दिन भी हिंदी को देते हो तो आपकी अच्छे से कवर हो सकती है। फ्रेंड्स साथ में मैं आपको कोई ये मत समझना कि मैं अपनी वीडियो का प्रमोशन कर रही हूँ, लेकिन हाँ अगर आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों ने मेरी एक वीडियो है, दो वीडियो है मेरी, एक 50 मिनट्स की है और एक 40 मिनट्स की है, दोनों किसकी है, हिंदी की है। टोटल 90 मिनट में मैंने आप लोगों को 18 टॉपिक करवा रखे हैं हिंदी के। तो इस जो ये, ये जो दोनों वीडियो हैं इनके जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको देने वाली हूँ, एक बार आप उन वीडियो को सुन लेना, ठीक है। मेरे कहने से एक बार आप उन वीडियो को क्या कर लोगे, सुन लोगे। 18 टॉपिक आपके 90 मिनट में कवर हो रहे हैं और आप लोग देखोगे कि आप बहुत कुछ सीख गए हो, आपको बहुत सी नई चीज़ें भी सीखने को मिलेगी और आपका बहुत अच्छे से रिविजन भी हो रहा है। तो जब आप उनको देखोगे, एक बार उनको देख लेना, फिर आप मुझे बताना कि मुझे आपको हिंदी कंप्लीट 30 मार्क्स की करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए, ठीक है। आप लोग मुझे बताओगे कि आपको मुझे करवानी है या नहीं करवानी है। अगर आप लोग बताते हो कि हाँ करवा दो, तो मैं डेली एक एक टॉपिक लेकर के, इतने ही हिंदी में टॉपिक होते हैं 18-20, हम आराम से इस वाले महीने में ही कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग एक बार इस वीडियो को मेरे कहने से देख जरूर लेना। देन उसके बाद जो आ, हमारा जो जनरल अवेयरनेस, जनरल इंग्लिश बता देती हूँ। जनरल इंग्लिश में जो हमारी टेन मार्क्स की है उसके अंदर आपका सिलेबस दिया गया है reading comprehension, word power, grammar and uses, ठीक है। इस तरह से आपका सिलेबस दिया हुआ है। तो इसके अंदर भी आपको क्या करनी है, एक कोई आपके पास कॉम्प्रेंशन पैसेज आ जाएगा जिसमें से क्वेश्चन छांटने होते हैं, आप लोग कर लोगे। कुछ आपसे वोकैब का पार्ट पूछा जाएगा, सिनोम्स, एंटोनिम्स, और कुछ ग्रामर के रूल से भी क्वेश्चन बन जाएंगे। तो आपको इसके लिए भी इंग्लिश को पढ़नी है, क्योंकि इंग्लिश यहाँ पर सब्जेक्ट कंसर्न में भी आपकी इंग्लिश 20 मार्क्स की आ रही है, 20 मार्क्स की यहाँ पर, और जनरल इंग्लिश वाले में 10 मार्क्स की। तो टोटल जो इंग्लिश आ गई वो आपके कितने मार्क्स की हो गई, 30 मार्क्स की। अब आप लोग यहीं पर देख सकते हैं कि जो आपकी हिंदी है और इंग्लिश है, दो लैंग्वेज हैं, हिंदी और इंग्लिश, और मुझे नहीं लगता ये दोनों सब्जेक्ट इतने हार्ड हैं। अगर आप लोग थोड़ी सी भी इनके ऊपर मेहनत करोगे तो इनको निकाल ले जाओगे। हिंदी और इंग्लिश आपके कितने मार्क्स की आ रही है, 60 मार्क्स की आ रही है।
बहुत बड़ा वेटेज होता है फ्रेंड्स, 180 में से 60 मार्क्स यानी वन थर्ड पार्ट जो है वो हिंदी और इंग्लिश से आप लोगों का कवर हो जाएगा। तो हिंदी और इंग्लिश को बिल्कुल घोट करके पी जाइए, ठीक है ना। तो आपके 60 मार्क्स यहाँ से बन जाएंगे। इतना समझ में आया। Then general awareness friends, जो general awareness plus current affair वगैरह जो है वो आपका कितने मार्क्स का आने वाला है, 10 मार्क्स का आने वाला है। तो इसमें जो 10 मार्क्स में आपकी मोस्टली क्या आएगी, करंट अफेयर आएगी, लेकिन करंट अफेयर के साथ साथ जो आपके डेज होते हैं, महत्वपूर्ण दिन होती हैं, पुस्तकें होती हैं, कुछ जो नई निकलती हैं, पुरानी होती हैं पुस्तकें, और उनके राइटर पूछ लेता है, पुरस्कार पूछ लेता है, कोई जो अब सम्मान दिए जा रहे हैं जैसे पद्मश्री, पद्म विभूषण, वो किनको दिए गई, ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा। खेल वगैरह के बारे में पूछ लेगा, कोई देश जो करंटली कुछ किसी ऑर्गेनाइजेशन वगैरह में किसी में पार्ट ले रहा होगा, कुछ ऑर्गेनाइज करवा रहा होगा, तो वहाँ का कोई देश, उसकी राजधानी, उसकी मुद्रा, ये क्वेश्चन पूछ लेगा। कोई एक दो क्वेश्चन आपके जो करंटली जो इन्वेंशन होते रहते हैं तो वहाँ से पूछ लेगा। तो इस तरह से आपका जनरल अवेयरनेस बनता है। आपको जनरल अवेयरनेस का ज़्यादा लोड नहीं लेना है, आप किसी भी यूट्यूब चैनल को फॉलो कर सकते हैं करंट अफेयर के लिए। लेकिन हाँ फ्रेंड्स, ऐसे ही चैनल को फॉलो करना KVS के एग्जाम के लिए कि आपको कितने नंबर लेने हैं, 10 नंबर लेने हैं, तो डेली आप 10-15 मिनट की जो वीडियो होती है उनको देख सकते हो, सुन सकते हो। किसी भी यूट्यूब चैनल की स्टडी आईक्यू हो गया, कोई भी नेक्स्ट एग्जाम हो गया, कोई भी हो एक्स वाई जेड, ठीक है, आप जिसको फॉलो कर रहे हो उसी को फॉलो कर लो, तो वहाँ से आपके 10 नंबर वहाँ से कवर हो जाएंगे। साथ में हमें एक बुक भी पढ़नी है, लेकिन वो बुक मैं अभी आपको पढ़ने की सलाह नहीं दूंगी, जब आप लोगों की एग्जाम डेट आ जाए। और एग्जाम डेट फ्रेंड्स, जहाँ तक मेरा मानना है कि एग्जाम डेट जो KVS NVS जैसे जो एग्जाम होते हैं सेंट्रल बॉडी वाले, वो क्या करते हैं कि फॉर्म फिल होने के 3 महीने तो वो देते ही हैं। तो फॉर्म फिल हमारे 25-26 दिसंबर को फॉर्म फिल बंद हो जाएंगे, देन जनवरी, फरवरी, मार्च। तो इस हिसाब से मेरे अकॉर्डिंग जो डेट है वो आपकी अप्रैल में होनी चाहिए। फिर भी देखते हैं, तो आप लोग अप्रैल तक ही अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए कि आपके पास 3 महीने मान के चलो, अप्रैल भी छोड़ो मार्च में भी हो जाए तो आप लोग 3 महीने मान के चलो, और 3 महीने में आपको सारे सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ने भी हैं। तो ये हो गया फ्रेंड जनरल अवेयरनेस का। अब 10 नंबर की है, इतना मत करना कि आप दिन में 2-2 3-3 घंटे जनरल अवेयरनेस को ही दे रहे हो। नहीं फ्रेंड्स, जो सब्जेक्ट जितना वेटेज का है उसको उसी हिसाब से पढ़ना। अब आ जाते हैं रीजनिंग पे। तो रीजनिंग का ऐसे एज सच तो कोई मतलब जो सिलेबस होता है वो डिस्कस बिल्कुल खोल करके तो नहीं दिया हुआ है डिटेल में, लेकिन जो मेन मेन टॉपिक होते हैं, क्यूब क्यूबर्ड हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, डायरेक्शन हो गया, ठीक है, इस तरह के जो मेन मेन टॉपिक होते हैं वो आपको करने हैं। तो आप लोग किसी बुक की भी जरूरत नहीं है, यूट्यूब से भी कर सकते हो। जो भी टॉपिक आपको पढ़ना हो या फिर डाल दो रीजनिंग फॉर KVS, आ जाएगी आपके सामने वीडियो, वहां से पढ़ लो, ठीक है। देन उसके बाद बात करते हैं कंप्यूटर लिटरेसी। कंप्यूटर लिटरेसी आपके पास 5 मार्क्स का ही आने वाला है।
तो फाइव मार्क्स में ऐसा नहीं है कि आपको प्रोग्रामिंग पढ़ ली, लैंग्वेज पढ़ ली, नहीं फ्रेंड्स, ऐसी बेवकूफ़ी मत करना। ये सिर्फ आपके बेसिक नॉलेज के लिए होगा। अगर कोई डीप में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो स्पेशली एक बंदे से तो पूछा नहीं जाएगा, सभी के लिए वो डीप होगा, ठीक है। तो कंप्यूटर लिटरेसी में जो फाइव मार्क्स आने वाला है, एक ल्यूसेंट की बुक आती है कंप्यूटर के पतली सी, आप वो पढ़ लेना। या फिर फ्रेंड्स कंप्यूटर लिटरेसी के लिए मैंने भी कुछ नोट्स बनाए हैं, मैं ये नहीं कह रही हूँ उनसे आपका सारा सिलेबस कवर हो रहा है, लेकिन मोस्टली सिलेबस आपका कवर हो रहा है, नाइन्टी परसेंट आपका सिलेबस वहाँ से कवर हो जाएगा। तो थोड़ा दिन वेट करो, मैं आपको वो जो नोट्स है वो टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी, तो आप लोग वहाँ से भी इनको पढ़ सकते हो, ठीक है। अब फ्रेंड्स आगे चलते हैं, यहाँ तक बात हो गई हमारी। अब आपके पास जो सबसे जो मेन टॉपिक आ रहा था, सबका डाउट आ रहा था जिसके ऊपर कि जो कि हमारी जो पेडागोजी आने वाली है, ठीक है ना, वो कितने मार्क्स की आ रही है, सिक्सटी मार्क्स की आ रही है। अपने आप में वन थर्ड वेटेज किसकी है, पेडागोजी की है, सिक्सटी मार्क्स की। तो जो इंग्लिश में जो सिलेबस दिया हुआ है ना, इस तरह से दिया हुआ है कि आप लोग बहुत कंफ्यूज हो रहे हैं, पता नहीं क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए, आप लोगों ने सी टेट पास किया है, आपका स्टेट टेट पास किया होगा, ठीक है। तो इतना कुछ भी इस, ऐसा कुछ हार्ड नहीं है इसमें कि आप लोग ना कर पाएँ, ठीक है। मैंने हिंदी में इसको लिखा है और एक अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसके अंदर हम बिल्कुल एक एक टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करेंगे। आप लोगों ने सी टेट, एच टेट, जो भी टेट वगैरह जो पास किया है, तो आप लोग इस लेवल पर तो हो कि आप इस सिक्सटी में से ट्वेंटी मार्क्स तो अगर मैं अब आपसे करवा लूँ तो अभी भी आप सही कर दोगे ट्वेंटी मार्क्स तो, ठीक है। बच गए फोर्टी मार्क्स, तो उसके लिए अब हम पढ़ेंगे ना, हमारे पास तीन महीने हैं, हम आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए पेडागोजी के लिए आप बुक पूछ रहे थे मुझसे KVS के लिए, तो मैं आपको बोल दूंगा आप किसी की ले लेना, नहीं मैं ऐसा नहीं बोलूंगी, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग जानते हो कि KVS का जो सिलेबस है वो न्यू आया है अभी, और अभी ऐसा कोई भी पब्लिकेशन नहीं है जिसने KVS पेडागोजी स्पेशल के लिए अपनी बुक निकाल दी हो। जो बुक है वो पहले की ही चली आ रही है, वो पहले वाले सिलेबस पर ही आधारित है, नए वाले सिलेबस पर आधारित कोई बुक नहीं है। और आप फ्रेंड्स एक गलती और मत करना, मुझे याद आ गया कि कई बच्चे क्या करते हैं कि पूरे एग्जाम के लिए ना एक बुक ले लेते हैं कि उसमें ना जीके भी हो, उसके अंदर रीजनिंग भी हो, कंप्यूटर भी हो, उसी में उसी में पेडागोजी भी हो, उसी में हमारा सब्जेक्ट कंसर्न भी हो। तो इस तरह की जो बुक आती है ना, उस बुक को लेने को अवॉइड करना, ठीक है, क्योंकि फ्रेंड्स सेंट्रल लेवल की जॉब है, ऐसे कोई हलवा नहीं है कि हमें ऐसे ही मिल जाएगी। तो पेडागोजी जो है उसके अंदर हमारा जो फर्स्ट पार्ट है शिक्षा और नेतृत्व पर परिप्रेक्ष्य, ठीक है। तो इसमें क्या, सॉरी ये तो पेडागोजी का नाम दिया हुआ है, इसमें जो फर्स्ट पार्ट है वो हमारा क्या है, शिक्षार्थी को समझना, जो लर्नर है उसको समझना, उसके अंदर विकास, परिपक्वता, विकास की अवधारणा, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाला टॉपिक है फ्रेंड, जो आप लोगों ने पहले भी पढ़ा हुआ है, बस अब उसको थोड़ा सा डीप पढ़ लेंगे हम, जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाला टॉपिक है। देन उसके बाद उसके फिजिकल जो डेवलपमेंट होते हैं उसमें क्या क्या चेंजेज आते हैं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट क्या होता है, सोशल डेवलपमेंट कैसे होता है, इमोशनल डेवलपमेंट, ये सब चीज़ें हमने पढ़ी हुई है, बस उन्हीं को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना है। देन किशोरावस्था को समझना, ये एडोलेसेंस पे आ गया। तो जो टॉपिक हमने पढ़े हुए हैं ना उसी पर है। आप लोग जो इसको हिंदी में देखोगे, खासकर जो हिंदी मीडियम वाले हैं, उनको बिल्कुल भी अब डरने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और ये जो सिलेबस है मैं टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगी, तो आप लोग वहां से इसको आराम से देख सकते हो, पढ़ सकते हो, नोट कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो में एक एक टॉपिक को खोल करके बताएंगे तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, तो बस मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि आपको पेडागोजी के लिए बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं करना है। और आप फ्रेंड्स, किसी को लगता है कि उनकी जो पेडागोजी है वो बिल्कुल वीक है, तो आप कोई भी यूट्यूब चैनल है, सभी अपने पेड कोर्स बांटने में लगे हुए हैं, तो आप किसी का भी एक्स वाई जेड जिसका आपको अच्छा लगे उसका पेड कोर्स ले सकते हैं। किसके लिए? पेडागोजी के लिए फ्रेंड्स। लेकिन हाँ, उसमें आपको क्या करना है, आपको पहले ना डेमो क्लास लेनी है। जब आपको जिसका भी डेमो पसंद आए, चाहे अध्ययन मंत्री वाले रोहित सर हों या फिर हिमांशी मैम का हो या मेंटोर 36 है, ठीक है, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी हो, सचिन सर हैं, सभी अपने अपने बैच लेकर के आ रहे हैं। आपको पहले डेमो लेना है, आपको जिसका अच्छा लगे उसको परचेज कर लेना। किसके लिए? स्पेशल फॉर पेडागोजी। या फिर मैंने सिलेबस को देखा है, अच्छे से सर्च भी किया है, तब मैंने क्या पाया है कि जो एन आई ओ एस जो होता है, national institute of open schooling वाला, वो जो डी एल एड करवाते हैं, ठीक है, उसके जो डी एल एड के नोट्स हैं वहां से सिलेबस उठाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो ये सिलेबस उठाया गया है एन आई ओ एस की जो डी एल एड की बुक्स हैं उनसे उठाया गया है। और उन बुक्स में भी कौन कौन सी बुक्स आपको पढ़नी है, 502, 506 और 507। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि हम तो ये नहीं पढ़ पाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोग पूछ रहे थे कि मैं क्या पढ़ने वाली हूँ, तो मैं इन्हीं को पढ़ने वाली हूँ और मैंने इनको ऑर्डर भी कर लिया है। मुझे एक दो दिन में बुक्स मिल जाएंगी और मैं इनके अपने खुद के पर्सनल नोट्स बनाने वाली हूँ। मैं कोई अभी तक तो कोई भी कोर्स लेने की सोच नहीं रही हूँ, ठीक है, ना ही मैं आगे लेने वाली हूँ। तो मेरे जो नोट्स बनते जाएंगे जैसे जैसे मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की जरूर कोशिश करूंगी, ठीक है। बाकी आप लोग कोशिश कीजिए कि आप अपने खुद के नोट्स बनाएं, ठीक है, तो बिल्कुल भी डरना नहीं है। अगर ज़्यादा ही दिक्कत आ रही है तो आप कोई पेड बैच ले सकते हैं, बिल्कुल ये मत रहना, क्योंकि फ्रेंड डू एंड डाई वाली कंडीशन है कि ये हमारा फर्स्ट एंड लास्ट अटेम्प्ट है। अगर आपको थोड़ी सी भी नीड लग रही है कि आपको पेड कोर्स लेना चाहिए, अगर आपने पहले कोचिंग नहीं की है, बिल्कुल तो आपकी तैयारी नहीं है, तो आप ले सकते हैं। अगर आपकी 50-60% तक तैयारी है तो बेशक से मत लीजिएगा, ठीक है। और एक बात और, अभी आप लोग पूछने लगे हैं कि मॉक टेस्ट किसके लिए, तो अभी आपको मॉक टेस्ट किसी का नहीं लेना है। सबसे पहले अपने सिलेबस को अच्छे से कवर कीजिए, देन उसके बाद ही आपको मॉक टेस्ट के लिए जाना है। कम से कम अपने आप को एक डेढ़ महीना जरूर दीजिएगा, ठीक है।
देन उसके बाद जो मैथ में है वो हमारा पीआरटी में 20 मार्क्स का आने वाला है, जिसके अंदर हमारे topics geometry, shapes, understanding solids, number system वगैरह जो भी है, आप इस वाले सब्जेक्ट में जब देखोगे तो आपका जो भी सिलेबस है, आप अगर सेकंड क्लास से लेकर एट्थ क्लास तक की एनसीईआरटी पढ़ लेते हो, सेकंड क्लास से लेकर एट्थ क्लास तक की, उसमें से आप एल्जेब्रा को छोड़ देना, क्योंकि एल्जेब्रा से आपके क्वेश्चन नहीं बनने वाले हैं प्राइमरी लेवल पर, तो आपका जो मैथ है वो सारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। देन उसके बाद बात करते हैं ईवीएस की। फ्रेंड्स ज़्यादा सिलेबस नहीं है, बिल्कुल छोटा सा ही है, और एनसीईआरटी इतनी हार्ड भी नहीं है कि आप लोग नहीं पढ़ पाओगे। आप लोगों ने पहले पढ़ी है एनसीईआरटी, भाई सिक्स सेवन्थ पढ़ी है, टेंथ पढ़ी है, तभी तो अभी आप लोग यहाँ पर हो। देन उसके बाद बात आ जाती है ईवीएस की। ईवीएस के अंदर डिटेल में सिलेबस नहीं दिया, दिया हुआ है, सिर्फ क्या दिया हुआ है, family and friends, food, shelter, water, travel, things we make and do. तो ये सब आप लोगों ने सी टेट में भी पढ़ा है। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि आपको सी टेट वाला ही पढ़ना है, ठीक है, आपको इसमें थोड़ा सा डीप भी पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले तो क्या करो, थर्ड क्लास से लेकर फिफ्थ क्लास तक की एनसीईआरटी निपटा दो। तीन किताबें हैं, जल्दी से निपटा दोगे, दस पंद्रह दिन में निपटा दोगे, ठीक है। उसके बाद, उसको निपटाने के बाद आपको क्या करना है, एक मेरा कहना मानना कि six to eighth, six to eighth में आप लोग ये मत करना हिस्ट्री पॉलिटी सब पढ़ने लग जाओ, नहीं, आप क्या पढ़ लेना, ज्योग्राफी पढ़ लेना। क्योंकि फ्रेंड्स एनवायरनमेंट क्या होता है, एनवायरनमेंट जो हमारे चारों तरफ हम देखते हैं, आसपास जो होता है उसी से रिलेटेड होता है ना, तो उसमें ज्योग्राफी तो आए ही आएगी, तो आपको ज्योग्राफी पढ़नी है। देन आपको सिक्स टू एट्थ में जो बायोलॉजी वाले जो चैप्टर हैं, ठीक है, जीव विज्ञान वाले जो चैप्टर हैं उनको पढ़ना है। फिजिक्स केमिस्ट्री मत पढ़ना, उसमें से बायोलॉजी वाले टॉपिक उठा लेना और उनको पढ़ लेना, ठीक है। तो ये आपको ईवीएस के लिए करना है। अगर आप लोग सभी सब्जेक्ट पर अलग से एक एक वीडियो चाहते हैं डिटेल में कि आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, किस तरह से पढ़ना है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, तभी मैं आप लोगों के लिए आगे इसी तरह की वीडियो बनाऊंगी। फ्रेंड्स वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है और जो हमारा इंग्लिश और हिंदी का सिलेबस था वो अभी डिस्कस करना रह ही गया है। तो चलिए फ्रेंड्स शॉर्ट में डिस्कस करते हैं। ENGLISH GRAMMAR के अंदर आपको नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब मैं बताने वाली नहीं हूँ, आपको सब कुछ पढ़ना है जो आपको सिलेबस में गिवन है, क्योंकि जो KVS है वो अपने सिलेबस से स्टिक रहता है, सिलेबस से बिल्कुल चिपका हुआ मिलेगा आपको, सिलेबस से बाहर कुछ नहीं देगा। टेंस वगैरह सब कुछ पढ़ने हैं। तो इंग्लिश के लिए भी ना मैंने ना एक दो वीडियो, दो तीन वीडियो डाली हुई है, दो तीन वीडियो नहीं, मैंने ना छह टॉपिक आपको करवा रखे हैं जो वो आपको जरूर करने हैं, आप लोग एक बार उनको देखना। Preposition, modals, active voice, passive voice, आप लोग जब इन टॉपिक को देखोगे ना तो आप लोग खुद समझ जाओगे उन में मैंने कितने कम समय में कितनी अच्छी चीजें आपको करवाई हुई हैं। आप लोग एक बार मेरे कहने से उनको पढ़ के जरूर देखना।
अगर आप लोग बोले बोलोगे तो हम इंग्लिश की क्लासेस भी जल्दी ही स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। इसी तरह से आपका हिंदी का सिलेबस है तो हिंदी और इंग्लिश बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, एग्जाम तक मैं आप लोगों को जरूर करवाऊंगी अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा तो। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको सिलेबस को डिटेल में बताया है। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी है, आपको कुछ हेल्प हुई है या नहीं हुई है, ये आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। और फ्रेंड्स, अगर आपके लिए हेल्पफुल हुई है तो आप जैसे और भी जो आपके दोस्त हैं उनके लिए भी हेल्पफुल होगी, यूजफुल होगी, तो उनको भी ज़रूर शेयर करना और चलते चलते वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और आगे किस टॉपिक पर डिटेल में वीडियो चाहिए ये भी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। Thanks for watching.